Students, I am Neha Singh. I am again here with a history topic French Revolution. Actually ये जो टॉपिक है ये काफ़ी लेंदी टॉपिक है, ओके? लेकिन इस टॉपिक को इंट्रो की तरह से मैं आपको शॉर्ट फॉर्म में बता रही हूँ कि जिससे पहले आप इसको समझ लें, ठीक है। उसके बाद जब आप कोई भी बुक पढ़ेंगे या कहीं भी इस टॉपिक को जब आप पढ़ेंगे ध्यान से तो आपको समझने में ईजी हो जाएगा कि एक्चुअली ये टॉपिक है क्या और History का ये जो टॉपिक है FRENCH REVOLUTION, ये हमारे लिए इम्पोर्टेंट क्यों है। देखिए, जब भी हम History पढ़ते हैं तो हमारे सामने सबसे पहला क्वेश्चन आता है कि हम इसे पढ़ क्यों रहे हैं और इसका जो आ, काम है, इसका जो महत्व है वो हमारे लिए अभी क्यों है। सो, सबसे पहला क्वेश्चन अगर किसी टॉपिक को लेके हमारे पास आता है तो हम आ, आ, इसके अकॉर्डिंग अगर हम बात करें तो ये French Revolution, why this revolution important, ये रेवोल्यूशन हमारे लिए इम्पोर्टेंट क्या क्यों है। तो देखिए, History का कोई भी टॉपिक होता है, जब भी हम उसको पढ़ते हैं हमारे सामने कुछ क्वेश्चंस अपने आप आ जाते हैं, जैसे वो कब हुआ, किसने किया, कैसे हुआ, ठीक है, किसके बीच में हुआ और लास्ट में उसका रिजल्ट क्या आया। तो इसीलिए ये टॉपिक मैंने आपके लिए कुछ ऐसे शॉर्ट फॉर्म्स में इंट्रो की तरह तैयार किए हैं कि जब आप इन्हें देखेंगे तो आप समझ जाइए कि ये कैसे हैं। उसके बाद अपने आप से इसे जब आप रीड करेंगे या इसको इसका लेंदी वे आप समझने की कोशिश करेंगे तो वो आपको हेल्प करेगा इजी मोड में आपको समझने के लिए। Okay, so let's start with the importance of this revolution. So French French Revolution, why this revolution important? सबसे पहला क्वेश्चन, ये इंपॉर्टेंट है क्यों? So due to this revolution, ये वही रेवोल्यूशन है या ये वही क्रांति है जिसकी वजह से democracy came in front of modern society. जो लोकतंत्र है, जो आज हम अपने इंडिया देश में भी है या वर्ल्ड के बहुत सारे देशों में है, मोस्ट ऑफ देशों में आज डेमोक्रेसी है, तो वो जो लोकतंत्र है वो आज मॉडर्न सोसाइटी में, जो हमारा आधुनिक समाज है उसमें कैसे एमरजेंस हुआ, वो कैसे हम सब ने उसको समझा और अडॉप्ट किया। ओके, तो इस क्वेश्चन के लिए भी, इस टॉपिक के लिए भी हमारे पास बहुत सारे क्वेश्चंस हमारे सामने पुटअप हो गए, जैसे व्हाट, ये रेवोल्यूशन एक्चुअली है क्या, व्हेन, ये कब हुआ, बिटवीन किसके बीच में हुआ, उस टाइम पे राजा कौन था। ऑब्वियसली बात है, अगर हम FRENCH REVOLUTION की बात कर रहे हैं तो ये रेवोल्यूशन French में ही या France में ही हुआ होगा। रीजन क्या था इस रेवोल्यूशन का, कैसे किया गया और लास्ट टू लास्ट इसका रिजल्ट क्या निकला। So let's start with the answers कि अब ये जो हमने क्वेश्चंस हमारे सामने आए हैं इनको हम कैसे छोटे-छोटे वर्ड्स में समझ सकते हैं, जिससे हमारे लिए ये इतना लेंदी टॉपिक जो कि नाइन्थ क्लास का भी है और वैसे भी ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में काफ़ी पूछा जाता है, तो ये क्यों इम्पोर्टेंट है या इसकी जो इम्पोर्टेंस है वो हमारे लिए आज भी क्यों एज वेल एज बनी हुई है। तो सबसे पहला क्वेश्चन है व्हाट, ये रेवोल्यूशन है क्या। ये रेवोल्यूशन एक्चुअली, ये जो क्रांति है ये France जो देश है वहां पे की गई थी।
अब दूसरा क्वेश्चन है व्हेन, ये कब की गई थी? ये एग्जैक्टली 14 जुलाई 1789 को, 14 जुलाई 1789 में की गई थी। अब आप बोलेंगे कि ये इस दिन हुई थी, नहीं ऐसा नहीं है, ये एक्चुअली चली आ रही थी बहुत लंबे समय से, लेकिन एक दिन होता है ना जैसे कि हम हम पूरा परेशान हो जाते हैं कि नहीं अब हमको बायकॉट करना ही है किसी चीज़ को या हमको वो चीज़ अब कर देनी है। तो ऐसे ही ये जो रेवोल्यूशन है ये 14 जुलाई को 1789 के दिन हो कर दिया गया। तो दो चीज़ें आपको समझ में आ गई, क्या है ये रेवोल्यूशन, France में हुआ, कब हुआ, 14 जुलाई 1789, बहुत इंपॉर्टेंट डेट है, इसे लर्न करें बिल्कुल ऐसे ही। नेक्स्ट है बिटवीन। अब ये जब अगर ये कोई जो ये रेवोल्यूशन हुआ है, ऑब्वियसली बात है रेवोल्यूशन दो लोगों के बीच में हुआ होगा या दो जो हमारे ग्रुप्स हैं उनके बीच में हुआ होगा। कभी भी क्रांति, मोस्टली जितनी क्रांतियां हुई हैं हमारे वर्ल्ड में, वो या तो राजा प्रजा के बीच में हुई हैं या सरकार और प्रजा के बीच में हुई है, ठीक है, या किसी क्रांतिकारी ग्रुप की जो गवर्नमेंट है या उसके खिलाफ हुई है। तो ये जो क्रांति है, ये जो रेवोल्यूशन है, ये एग्जैक्टली हुआ था जो France के किंग थे उस टाइम पे 1789 में, और पीपल ऑफ France जो वहाँ की जनता थी उसके बीच में, ठीक है। तो तीन क्वेश्चंस आपके क्लियर हो गए। सबसे पहले जो बेस थे, क्या है ये रेवोल्यूशन, कब हुआ और किसके बीच में हुआ। अब पता करते हैं कि उस टाइम के जो राजा थे वो कौन थे। तो उस टाइम France के जो राजा थे उनका नाम था Louis 16th। इनका नाम लुइस था बट Louis 16 इनको बुलाया जाता है। ये सिक्सटीन सोलहवें नंबर के राजा थे उस टाइम पे। रीजन क्या हुआ? देखिए, किसी भी क्रांति को करने का सबसे पहला रीजन होता है कि जो लोग क्रांति कर रहे हैं वो किसी ना किसी रीजन से या बहुत ज़्यादा दबाए जाते हैं या उनका शोषण किया जाता है, ठीक है, या उनकी बातों को सुना और समझा नहीं जाता है। तो ये रेवोल्यूशन भी कुछ ऐसे ही था और ये रेवोल्यूशन एग्जैक्टली हुआ जो थर्ड स्टेट थे। एक्चुअली आपको ये जो रीज़न है इसको समझाने से पहले एक चीज़ बता दूं कि जो हमारा जो France था ना, इसको हमारे जैसे इंडिया में क्या होता है कि वर्ण में डिवाइड है हमारा इंडिया था ना, है ना, पुराने टाइम में। जैसे कौन से थे, ब्राह्मण सबसे ऊंचे पे थे, फिर क्षत्रिय थे, फिर वैश्य थे और लास्ट में शूद्र थे। तो हमारे यहाँ ये चार वर्णों में डिवाइड था, जबकि जो FRENch REVOLUTION या French जो सोसाइटी थी उस टाइम पे, उस टाइम पे जो कैटेगरीज थी France की, उनको तीन भागों में बांटा गया था। एक जो सबसे अमीर थे, सबसे ऊपर रखे गए थे, वो थे क्लर्जीज, ओके, उनको फर्स्ट स्टेट भी बोला जाता था। क्या बोला जाता था उनको? फर्स्ट स्टेट, सेकंड स्टेट या थर्ड स्टेट, इन तीन पार्ट में थे। तो फर्स्ट स्टेट में कैटेगराइज किया गया था मोस्टली क्लर्जीज को, ठीक है। सेकंड में किया गया था, सेकंड स्टेट में था नोबिलिटीज। नोबिलिटीज जो वहाँ के चर्च से संबंधित जो लोग थे, ठीक है, जो राजा महाराजा थे वो फर्स्ट में आते थे। सेकंड में जो चर्च से संबंधित जो ना देख रेख करते थे वहाँ की चीज़ों का, तो वो आते थे। और लास्ट स्टेट में जितना भी हमारा गरीब तबका था, जितने भी छोटे लोग थे थर्ड स्टेट में, उन सबको डाल दिया गया था। जैसे बिजनेसमैन हो गए, स्मॉल छोटे छोटे जो फार्मर्स हैं वो हो गए, आर्टिशियंस हो गए, सर्वेंट्स नौकर हो गए, स्लेव्स हो गए, क्राफ्टमैन हो गए। तो जितने भी छोटे तबके के लोग थे उनको एक कैटेगरी में, थर्ड कैटेगरी में डाल दिया गया। अब आ जाते हैं वापस हम अपने रीजन पे। तो रीजन क्या हुआ कि overburden of taxes on third estate. अब जो ये फर्स्ट स्टेट और सेकंड स्टेट के लोग हैं, इन्होंने बोला कि देखो भाई हम तो ऊपर हैं सबसे ज्यादा, ठीक है, अब हम तो टैक्स देंगे नहीं, क्योंकि पहला जो है वो पादरी और राजा हैं जो पहले और सेकंड स्टेट के हैं। तो उन्होंने बोला देखो हमारा तो काम क्या है, हम तो धर्म से संबंधित हैं या तो हम राजा हैं, तो हम टैक्स देंगे नहीं। अब टैक्स का बर्डन किस पे आ गया, पूरा पूरा बर्डन आ गया थर्ड स्टेट के लोगों पे। इसका मतलब जो लोग आम जनता जो थी, जो छोटे मोटे बिजनेसमैन थे, किसान थे, उनके ऊपर बोला गया कि देखो टैक्स तो तुमको देना पड़ेगा और जितना भी हमको इससे प्रॉफिट मिलता है, ठीक है, वो सारा जो खर्चा है वो हम करेंगे, है ना। हम अपना जो महल है उसको हम पूरा सेट करेंगे, अच्छे से देखेंगे, उसकी देखरेख करेंगे। पादरियों ने बोला कि हम जो है अपने जो चर्चेज हैं उनको मेंटेन करेंगे, ठीक है। तो अब करें तो करें क्या, तो भाई एक दिन दबते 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 जो आम जनता थी वो थक गई और उसने 14 जुलाई 1789 के दिन रेवोल्यूशन कर दिया कि अब हम स्टेट अपने जो फर्स्ट और सेकंड स्टेट हैं उनको हम टैक्स नहीं दे सकते। एक्चुअली ये बहुत बड़ी है जो ये लड़ाई है, लेकिन यहाँ पे आपको क्योंकि सिर्फ एक इंट्रो की तरह समझा रही हूँ इसलिए आप इसको छोटे में समझ लें कि फर्स्ट और सेकंड स्टेट एक तरफ हो गया था और थर्ड स्टेट अलग हो गया था, और इसने ही जो थर्ड स्टेट के लोग थे इन्होंने ही क्रांति कर दी थी अपने राजा के खिलाफ। तो अब आ जाते हैं कि ये जो क्रांति है ये एक्चुअली हुई कैसे। तो France जो जनता थी वहाँ की, उसने कई बार अपने राजा से बात करने की कोशिश करी, लेकिन राजा तो राजा थे भाई, उन्होंने मना कर दिया मुझे बात नहीं करनी है। तो France के जो जनता थी वो इतनी परेशान हो गई, उसने सोचा अब तो राजा हमारी सुन नहीं रहे हैं। उन्होंने क्या किया, उनके जो लीडर्स थे उन्होंने बोला कि अब हम अपने यहाँ से मोनार्की सिस्टम ख़त्म ही कर देते हैं और राजा क्योंकि हमसे बात करने के लिए इंटरेस्टेड ही नहीं है, वो हमसे बात कर ही नहीं रहा है, तो ऐसा करते हैं राजा को ख़त्म कर देते हैं और राजा के साथ साथ ये जो मोनार्की सिस्टम है ये भी ख़त्म हो जाएगा। तो people of France killed the royal family members. उन्होंने लगभग जितने भी राजशाही जो परिवार थे, जो राजा का परिवार था, उनके सभी लोगों को मार दिया एंड स्लोगन दिया, उनकी एक नेशनल असेंबली उन्होंने बनाई और स्लोगन दिया लिबर्टी, लिबर्टी मीन्स स्वतंत्रता, इक्वालिटी बराबर का हक, एंड फ्रेटर्निटी भाईचारा, मतलब हम लोग मिल के रहेंगे, बराबर में रहेंगे और सब हम सब स्वतंत्र हैं, कोई किसी के ऊपर टैक्स नहीं लगा सकता, कोई किसी के ऊपर किसी तरीके का दबाव नहीं डाल सकता, कोई राजा नहीं है, कोई प्रजा नहीं है, सब बराबर है। तो इस स्लोगन के साथ वो आगे बढ़े और लास्ट में जो रिजल्ट आया वो चौंकाने वाला था कि
कि सितंबर 1792 में।
प्रोक्लेम कर दिया France की जो नेशनल असेंबली बनाई थी वहाँ की जनता ने कि हम अपने जो राज्य है उसको रिपब्लिक स्टेट का दर्जा देते हैं। ये एक गणतंत्र राज्य है, रिपब्लिक हमें पता है ना, हम रिपब्लिक डे मनाते हैं, तो रिपब्लिक स्टेट का दर्जा देते हैं और आज से हम मोनार्की सिस्टम को त्याग देते हैं और हम आज से अब डिपेंड करते हैं, हमारा जो पूरा सिस्टम है वो एक डेमोक्रेटिक सिस्टम कहलाता है। तो ये इसका एक शॉर्ट इंट्रो था जिससे आपको समझ में आया होगा कि ये FRENch REVOLUTION क्यों हुआ, कब हुआ, कहाँ हुआ, रिजल्ट कैसे निकला। इसके और डिटेल में पढ़ने के लिए हम लोग अपने जो नेक्स्ट सेशन है उसमें पूरा डिटेल में पढ़ेंगे कि ये असेंबली कैसे गठित हुई, कहाँ हुई, क्या था। तो अगर आप ये इंट्रो समझ जाएंगे तो आपको उसको समझने में, या जब आप अपनी बुक से उसको पढ़ेंगे तो आपको समझने में काफ़ी ईजी होगा। उम्मीद करती हूँ आपको समझ में आ गया होगा। सो इसी उम्मीद के साथ आज का सेशन यहीं पर ख़त्म करते हैं। And all the best for the exams and thank you, and please like and subscribe my channel. Goodbye.